बच्चों, आज मैं सर्वांग समासन के भी से मुपताने जा रहा हूँ है। सर्वांग समासन करने के दिए, सबसे पहले जमीन पर पीठ को बर लेड़ जाते हैं। और पैरों को पिडा करते हैं, आधें को जमीन से शता करते हैं। इस आज मुपता है कि यह सबसे पहले है आजी समुपतार पार आज में पहरों के दिए, इसके बाद नप्वे अन्च करों पहरों के जाने हैं। और फिर पैरों को भी सीने के बराबर साथ के बेड़ा जाते हैं। तो आज करते हैं, आज मुपता हैं। आज मुपता हैं। पूनी सभी का वाज करों करते हैं। आज मुपता के बादे हैं। और यसासरो को पो पार जीन रट तक, जीन रंदी, रन्धी बर्टेगी अपर सामे के दी जस्ते पाले, और भैंस पालते हैं। दर्दान कोफ़ा रही चाहिए इसके बाद दीवे दीवे पैरों को मिल्चे लागें और जहीर को रिलाक्स देने के लिए 20 मियट तक देटे रगए अब ही इस देटे रगए अब ही इस देटे रगए इस आसम से अने गलाब होते हैं शरीर की लंबाई वरती है दर्वांग समासन से शरीर की चर्बी कम होती है यह आसन थायराइट के रोगियों के लिए बहुत ही लापकारी है धन्यवाद